जो डेवलपमेंट्स हुए हैं वो तो पूरे देश भर में सभी को पता है कि जम्मू गश्मीर में क्या हो रहा है और बीजेपी किस तरह से इसे हैंडल कर रही है सेंटर से जिस तरह से बेरोजगारी यहां पर बढ़ी है 21.6% बेरोजगारी का दर हुआ है अभी और अनिम्प पीजी गैस सिलिंडर अच्छे दिन और बहुत सारी चीजें उन्होंने कहा था कि मिलिटिंसी यहां पर खतम होगी लेकिन वो अपने ही चुने हुए नुमाइंदों को वो बचा नहीं पाए शूट किया गया प्रिंसेपल को टीचर को और भी सिविलियंस जिस तरह से लगा शायद बीजेपी को पता लग जया होगा कि मैं आ रही हूँ यहां पर कल तो इसलिए उन्होंने फैसला किया कि उस लड़की को अपरेशन के लिए चिनना ही लेके जाए तो इसके पहले क्यों नहीं स्टेट हुड छीन ली गई और स्टेट हुड छीन के इसे यूटी बनाय पर इससे स्थानय लोगों को क्या बेनेफिट हुआ है या जम्मु कश्मीर के लोगों को इससे क्या फायदा पहुचा है ये सब करने से ऐसाद क्यूं है कि जब से मोदी जी आए हैं पिछले साथ साल से तब से हिंदू खत्रे में हैं इस देश के हिंदू बहुत सुरक्षित हमेशा से रहे हैं 80 प्रतिशत से भी ज्यादा है और हमेशा से सुरक्षित रहे हैं लेकिन ये माहोल बीजेपी और सेंटर में आने के बाद ऐसे क्यों बनाया जा रहा है के हिंदू मोदी जी के निगरानी में खत्रे में मुझे ये बात समझ नहीं आ रही है चाहे पेट्रोल का दाम ले लो आप LPG गैस सिलिंडर कितना महंगा हो गया तो आप अगर 2000 रुपया अगर आप देते हो किसी को भी लेकिन आप अगर उसका 10,000 रुपय छीम लेते हो तो वो 2000 रुपय के एवच में तो उसके पेट्रोल डीजल में और भी बहुत सारी चीजों में इतने पैसे जा रहे हैं तो आपने फाइदा क्या पहुचाया लोगों को लेकिन हम अभी ये बात हम समझ सकते हैं क्योंके जब मोर्वी जी खुरी इतने डरे हुए हैं पंजाब में उनकी सिक्यारिटी को लेके जब मसला हुआ तो कहीं न कहीं हमारे डिपार्टमेंट्स चाहे जुडिश्री हो चाहे जो भी आप डिपार्टमेंट ले लीजे कहीं न कहीं ये पेगेसिस के मामले को ले लिजे जो भी है महिलाओं को तो प्रतारित किया ही जा रहा है हर प्रदेश में तो ये सारी चीजे जो एक विभाग जो गवर्मेंट के सेंटर गवर्मेंट के अंडर में आता है तो मुझे लगता है ये चंद जो कॉर्परेट लोग हैं यही फाइदा इनको पहुच रहा है बाकी तो गरीब तरस्ट है और उनको डैवर्शनरी टैक्रिक के तोर पे ये हिंदू मुसलिम किया जाता है ताकि वो लोग जीते ये लोग सिर्फ नाम के लिए सबका साथ सबका लिकास कहते हैं लेकिन हम वाकरी में खास करके जो लोग प्रताडित हैं उनके साथ में सुनिया जी राहुल जी प्रियंका जी आप हमेशा पाएंगे कि वो हमेशा खड़े रहते हैं देश में एक पुरानी पार्टी है और बीजेपी को अगर कोई टकर दे सकता है तो इसमें मानती नहीं है जिस तरीके से पूरी तरह से आई है हमारे बड़े नेता अभी भी उसके बारे में क्लियर नहीं है वो ट्रांस पैरेंटली अभी बाहर निकलेगी और सही से बात समझा जाएगा लेकिन इन लोगों ने हां जमु का जम्मू के चे बढ़ाएं है और कश्मीर का एक बढ़ाया है तो उस तरीके से मोटा मोटी तो सबको पता है लेकिन और डीटेल जब निकलेगा तब और ज्यादा ट्रंसपेरिंसी जो है नहीं अभी और जो माहॉल डिमोकरसी का बरकरार रखने का होता है जिस तरह से डिमोकरस कि बरकरार रहनी चाहिए गोडसे की जैदेबात करते हैं गांदी को जिसने मारा उसकी जैजेकार होती है हम देश में देख रहे हैं कि किस तरह से यह चारो और तरही माम फैली है कुछ दिन पहले भी हमने देखा था कश्मीर में प्लैस क्लब में आज क्योंकि हम प्रैस क्लब में क्या हुआ था किसके जंडे इन्होंने उठाए थे जब उस चोटी बच्ची का बलातकार हुआ था कौन था उसके जमिदार तो इनके जो लोग होते हैं ये लोग हर तरीके से इनका कोई जस्टिफिकेशन नहीं हो सकता ठीक है और कोई सवाल जवाब ने करने हैं तो कर लिदी